नमस्कार मैं हूँ जिया और आप देख रहे हैं दखवरदा नियूस मद्यप्रदेश सहडोल जिले में वन विभाग ने आज दुपहर बड़ी कारवाही की है इस कारवाही में लाखों की कीमत की लकडियों के साथ दो आरोपियों को गिरफतार भी किया गया है जब तकी गई लकडि की कीमत एक लाख रुपे के आसपास बताई जा रही है सहडोल वन विभाग की बड़ी कारवाही सामने आई है जहां वर्षों से चोरी की लकडियों का व्योसाय करने वाले दो आरोपियों को वन विभाग ने गिरफतार किया है वन विभाग ने बताया है कि बीजा साल सागोन की लकडी बरामद हुई है जो लगभग 84 नग बताई जा रही है इसके साथ ही पकड़ी गई लकडी की कीमत लगभग 1 लाख रुपे बताई जा रही है उपवन मंडला अधिकारी राहुल मिश्रा के नेतुरत में एसपी त्रिपाठी परिछेतर अधिकारी के मार्ग दर्शन में हुई इस कारवाही में जिन दो व्यक्तियों को गरफतार किया गया है उसमें रज्जु कुसवाहा वा उदय चंदर सोनी सुहाग पुर के रहने वाले हैं ये दोनों बीते लंबे समय से कीमती लकडी का चोरी चिपे व्यपार करते थे जिने आज वन विभाग ने लाखो की लकडी के साथ पकड़ा है आए देखते हैं सहडोल से हमारे रिपोर्टर अविनाश शर्मा की यह रिपोर्ट बने रही है दखवरदानी उसके स जाती रही और ये घर में चिरान करकर चौकट, किमारा, दर्वाजा, खिड की इत्यादी बना मना कर विक्री की जाती है मेरे को मुख्वित तंत से कल सूचना मिली थी जिस पर मैं उबनमनला दिकारी से सर्चवारन चारी करवा कर उनके दिदेशन में अपनी टीम लेकर जप्ति करवा ही की दिए 84 नक चिरान जप्ति हुई है और करीब इसकी कीमत लाखों में आ की जा सकती है